लो फ्रेंज नमस्ते श्वास्टे काल वुरकम असलाम वालेकुम और नमस्कारम तो ओल्माइवाइबल वियर्स वेलकम तो माइड यूट्यूप चैनल तोड़े अम है वाद अस्पेशल वीडियो दोस्तों हर लिड़की का सपना होते हैं उसके पार लंबे हों घने हों काले ह staging आखकल के busy lifestyle में हम असइस बूरा जहते हैं doos कॉछ Scott कमजोर हो जाते हैं जहने लगते हैं अरो भूत अज में आपको एक ऐसा हरवर शेंपू बनाना सीखाओंगी चिसे आप एक हक्ते में घोकर만 लेगा बूस्तों इससे हापके बालों में नहीं जाना बनेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं हरबर शेंपू बनाने के लिए दोस्तों इसके लिए हमें 100 ग्राम आमला चाहिए सुखे हुए आमले 100 ग्राम शिका काई 100 ग्राम रीठा 2-3 प्याज कटे हुए और 8-10 जो है लहसुन की तुरिया होती है उसको हम खोर लेंगे अलग लग क 15-20 नीम के पत्ते हमें चाहिए दो से तीन हमें लॉंग चाहिए और एक लीटर पानी फिल्टर वाटर हो और एक जो खाली वाटर लेंगे दोस्तों सभी इंग्रेटियंट्स को हम एक कडाई में बड़े पैन में एक लीटर पानी के साथ दो दिन के लिए बिगो के के लिए बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों दो दिन रीखने के बाद कडाई को हम गैस पर रखकर 15-20 मिनट के लिए अच्छे से उबालेंगे दोस्तों आप नोटिस करेंगे कि कडाई में जो है जाग बनने शुरू हो गई है गैस बंद करके कडाई उतार के एक किनारे आव ला रीठा प्याज जो भी चीज़े सभी को हाथों से मसल लिए ताकि उनका जो सत है जोनका न्यूट्रिशनल वैल्यूज है वो सारी उस पानी में आ जाए अब आप छनी से चान कर इस पानी को एक खाली बोटल में भर के रख लेजिए शैंपू तेयार है आप इस एक जड़ना कम हो जाएंगे और आपको बहुत ही पॉजिटिव रिसल्ट मिलेगा दोस्तों अनियन में बहुत सल्फर होता है जो बालों की ग्रोथ को फास्ट कर देता है और जो नीम के पत्ते हैं उसमें एंटी फंगल प्रोपर्टी स्पाई जाती है एंटी बेक्टियल प्र इंटरफ हो जाना उसमें आपके दो मुहें बाल हो जाना उन सबसे आपको रहत मिलती है साथ ही आपके ब्लड सर्कुलेशन को भी बढ़ाता है जोस्तों नीम की पतियां जो हमारे दादी नानी